Welcome to class oxide current affair. Weekly current affair के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे national current affair 19 june से 25 june 2023 तक, और ये होगा हिंदी और इंग्लिश में। स्टार्ट करते हैं। तो पहला जो current affairs है वो ये है कि केरला के चीफ मिनिस्टर पिनराई विजयन ने, तो इन्होंने इनॉग्रेट किया है पहला infinity centre of Kerala startup mission, जिसे शॉर्ट में के एस यू एम कुसुम, आ, बोला जा रहा है। तो ये जो है ये स्टार्ट हुआ है कहाँ पे? दुबई में। तो याद रखना है कि ये जो पर्टिकुलर मिशन है इसके थ्रू जो है, जो हमारे भारत से बाहर जो लोग रह रहे हैं उनको इनकरेज किया जाएगा कि वो जो है वो क्या करे, केरला में इन्वेस्टमेंट करे, केरला में जो है वहां पे नए नए अपने बिजनेस वगैरह जो है वो स्टार्ट करे। अगली current affairs है गीता प्रेस, ये यूपी गोरखपुर से है, तो इनको मिला है गांधी पीस प्राइज 2021। तो गांधी पीस प्राइज 2021 मिला है गीता प्रेस को। अगली national current affairs है नेशनल योगा ओलंपियाड, ये ऑर्गेनाइज होता आ रहा था दिल्ली में, नेशनल कैपिटल दिल्ली में, लेकिन फॉर द फर्स्ट टाइम ये उससे बाहर अब ऑर्गेनाइज किया गया है, और ये ऑर्गेनाइज किया गया है कहां? मध्य प्रदेश में। तो याद रखना है नेशनल योगा ओलंपियाड मध्य प्रदेश। अगली current affairs है कर्नाटका की गवर्नमेंट ने रिसेंटली एक स्कीम, उनकी जो एक स्कीम है वो लॉन्च किया था, गृह ज्योति स्कीम। इस स्कीम के अंदर में वो क्या करेंगे, तो इस स्कीम के अंडर में वो लोग जो है affordable housing for the poor और मिडिल क्लास फैमिली को प्रोवाइड करेंगे। तो जो पुअर है, मिडिल क्लास फैमिली है, उनको जो है हाउसिंग जो है, घर जो है उनको प्रोवाइड किया जाएगा इस स्कीम में, गृह ज्योति स्कीम। नेक्स्ट रवि सिन्हा, ये अपॉइंट हो गए हैं as the chief of the raw research and analysis wing. तो रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के chief Ravi Sinha. Next current affair, Acharya N Gopi, ये बहुत ही फेमस पोएट रहे हैं, इनको साहित्य अकादमी अवार्ड से भी जो है ये अवार्ड भी इनको मिला है। तो अब इनको एक नया एक अवार्ड मिल रहा है। अब वो नया अवार्ड कौन सा है आपको याद रखना है, कोथापल्ली जयशंकर अवार्ड। तो याद रखना है प्रोफेसर कोथापल्ली जयशंकर अवार्ड मिला है कि नहीं, तो Acharya N Gopi. Next, central government ने एक कोर्स जो है लॉन्च किया है और इस कोर्स को कहा जा रहा है दक्षता। तो ये जो कोर्स है ये बेसिकली एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड है, जो, जो कि प्रशासन जो है उससे रिलेटेड है। और इस कोर्स को लॉन्च किया कहाँ गया है, तो आई गोट कर्मयोगी नाम का वेबसाइट है, प्लेटफॉर्म है, तो वहां आई गोट कर्मयोगी नाम के प्लेटफॉर्म पे लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट एक और स्कीम है दैट वो भी कर्नाटका में ही लॉन्च हुआ है, अन्य भाग्य स्कीम। इस स्कीम के अंदर में कर्नाटका गवर्नमेंट जो है, जो पुअर है, जो गरीब है, बीपीएल जो कार्ड होल्डर्स जो है उनको 10 केजी जो है वो राइस देगी। लेकिन ये रिसेंट में न्यूज इसलिए में था बिकॉज राइस की थोड़ी शॉर्टेज हो रही थी कर्नाटका में, जिसके लिए कर्नाटका गवर्नमेंट आसपास के दूसरे स्टेटों से भी बात कर रही थी, तो इसलिए ये थोड़ा न्यूज में था। नेक्स्ट current affairs, पहली first skin bank of North India, तो नॉर्थ इंडिया की पहली स्किन बैंक ये स्टार्ट हुई है कहां पे, तो दिल्ली के सफदरगंज हॉस्पिटल में। तो न्यू दिल्ली के सफदरगंज हॉस्पिटल में पहली स्किन बैंक नॉर्थ इंडिया का।
अगली करंट अफेयर है United Nation Development Programme UNDP और Deendayal Antyodaya Yojana National Urban Livelihood Mission, short में क्या D A Y N U L M. तो इन्होंने आपस में जो है कोलैबोरेशन किया है और कोलैबोरेशन करके ये क्या कर रहे हैं, तो बेसिकली वुमेन्स को एम्पावर करने का काम करेंगे, सो that जो वुमेन्स जो हो अपने करियर ऑप्शंस को लेकर के, है ना, फ्यूचर में जो करियर विकल्प जो है, ऑप्शंस जो है, उसको लेकर के ज्यादा उनके पास में नॉलेज रहे, वेल इन्फॉर्म्ड रहे और उनको अच्छे तरीके से पता हो कि अगर कल के डेट में वो अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, एंटरप्रेन्योरशिप करना चाहते हैं, तो उनके लिए प्रॉपर नॉलेज उनको हो। तो ये जो है मिलकर के स्टार्ट किया गया यूएनडीपी और दीनदयाल अंत्योदय योजना के अंदर। अगली करंट अफेयर है, नरेंद्र सिंह तोमर जी ने एक ऐप लॉन्च किया है, मोबाइल ऐप लॉन्च किया है, mobile PM Kisan mobile app. ये ऐप क्या करेगा, देखो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है फार्मर्स को जो है वो खा, उनके खातों में पैसे देती है, लेकिन इसके लिए कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह पे अंगूठा लगाना, साइन करना, ओटीपी मोबाइल में आएगा, ये सब प्रोसेस होता है ताकि सही आदमी की पहचान की जा सके। अब इसको और आसान बनाने के लिए मोबाइल में जो ही एक मोबाइल लॉन्च किया गया है, मोबाइल में ये ऐप लॉन्च किया गया है। इस ऐप के थ्रू क्या होगा कि वो ऐप जो है वो पर्सन का, फार्मर का फोटो खींचेगा और उसके फेस के थ्रू जो है उसको क्या करेगा, ऑथेंटिकेट कर लेगा, पहचान लेगा। तो ये ऐप का नाम याद रखो, पीएम किसान मोबाइल ऐप। अगली करंट अफेयर है, तमिलनाडु के डायरेक्टर जो डीजीपी जो है, तो उन्होंने क्या किया है, जीडीपी का नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, शैलेंद्र बाबू, तो उन्होंने क्या किया है, एक ऐप, एक प्रोग्राम जो है ये लॉन्च किया है। प्रोग्राम क्या है, इमेगल। तो बस याद रखो कि तमिलनाडु में एक प्रोग्राम लॉन्च हुआ है इमेगल, और ये प्रोग्राम जो है बेसिकली है कि गर्ल्स जो है उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, जो लड़कियों जो है उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, ताकि उनके अगेंस्ट जो भी क्राइम्स होते हैं, ठीक है, तो जो भी क्राइम्स होते हैं इन, उनका प्रॉपर सुरक्षा के लिए, ताकि लोगों में जो है जागरूकता जो है फैलाई जाए। एक जर्नलिस्ट है अशोक कुमार भट्टाचार्य, इन्होंने अपना बुक लिखा है। बुक का नाम है India's finance minister from independence to emergency. तो बुक का नाम India's finance minister from independence to emergency. इस बुक में भारत का आजादी के बाद से 1977 तक जो भी फाइनेंस मिनिस्टर हुए हैं, तो उन्होंने किस तरीके डिसीजन लिए, किस तरीके से उन्होंने इंडिया की अर्थव्यवस्था, इकोनॉमी जो है उसको किस तरीके से आगे बढ़ाया, तो इन सब चीजों के बारे में इस बुक में लिखा गया है। नेक्स्ट, हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह, इन्होंने क्या किया है, तो इन्होंने फाउंडेशन स्टोन जो है वो रखा है सेंट्रल फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी का। तो सेंट्रल फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी जो है ये बनाया जा रहा है जम्मू कश्मीर के सांबा में, और जिसका जो है आधारशिला रखा गया है यूनियन मिनिस्टर के द्वारा। तो ये था हमारा 19 जून से लेकर के 25 june current affair, national current affair. इसी तरीके से अलग-अलग कैटेगरी का जो करंट अफेयर है वो भी मैंने अपलोड किया है, आप उनको चेक करना बिल्कुल ना भूलो। Thank you.